मुख्यमंत्री shivraj singh chouhan के फोटो के साथ क्यूआर कोड लगाकर गड़बड़ी उजागर करने वाले पोस्टर ने कांग्रेस की उलझन बढ़ा दी है। फोन पे कंपनी ने कांग्रेस के राष्ट्रीय इकाई को ट्वीट कर चेतावनी दी है और कहा है कि उनके ब्रांड का पोस्टर में अवैधानिक तरीके से उपयोग किया जा रहा है। हम किसी राजनीतिक अभियान का हिस्सा नहीं है। वहीं नरोत्तम मिश्रा ने इस विवाद को लेकर कहा कि कांग्रेस सिर्फ डर्टी पॉलिटिक्स करना चाहती है। फोन पे कंपनी शिकायत करेगी तो कार्रवाई होगी।
फोन पे कंपनी ने कांग्रेस की राष्ट्रीय इकाई को ट्वीट करके कहा कि उसके नाम और लोगों का इस तरह उपयोग बौद्धिक संपदा अधिकार का उल्लंघन है। तुरंत पोस्टर से फोन पे का लोगो और नाम हटाया जाए। वहीं इस विवाद को लेकर नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि इसी को डर्टी पॉलिटिक्स कहते हैं। ये राजनीति का एक दोहरा चेहरा है। खिसियाहट छुपाने के लिए कांग्रेस ये सब कर रही है। गृहमंत्री मिश्रा ने kamalnath पर तंज कसते हुए कहा कि आपसी लड़ाई पर ऐसे राजनीतिक रूप से कीचड़ उछालना पूर्व मुख्यमंत्री kamalnath ठीक नहीं है। आपने खुद ही स्वीकार किया है, जो लोग फोन फेसबुक पर पोस्टर लगा रहे हैं वो कांग्रेस के ही लोग हैं। आपको तो फोन पे कंपनी ने चेतावनी दे दी है। राजनीति में ऐसा पहली बार हुआ कि किसी कंपनी ने चेतावनी दी हो। गृहमंत्री ने कहा कि चांद पर जब कोई कीचड़ उछालता है तो कीचड़ व्यक्ति के स्वयं के ऊपर गिरता है। गृहमंत्री ने कहा कि
डर्टी पॉलिटिक्स इसी को कहते हैं। ये एक राजनीति का विद्रूप चेहरा है और खिसियाहट छुपाने के लिए कांग्रेस ये जो कर रही है ना kamalnath जी, वैसे तो आपने खुद नहीं स्वीकार कर लिया है, और आपके जो लोग हैं वो फोन पे, सीसीटीवी पे, फेसबुक पे लगाते हुए दिख रहे हैं। कांग्रेस के लोग हैं। छिंदवाड़ा में तो एनएसयूआई का जिला अध्यक्ष, नगर अध्यक्ष दोनों हैं जो पोस्टर लगाते हुए दिख रहे हैं। बुरहानपुर में आपके कांग्रेस का पदाधिकारी है, ग्वालियर के अंदर है। ये सीसीटीवी फुटेज है, मैं आपको मीडिया वालों को दिखाता हूं सीसीटीवी फुटेज कि किस तरह से ये लोग पोस्टर लगा के डर्टी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। और आप तो खुद स्वीकार कर चुके हो अभी दो दिन पहले। आपकी आपस की लड़ाई को आप राजनीति को किस कीचड़ उछालने की तरफ ले जा रहे हैं। और चांद पर कीचड़ कोई उछालता है तो कीचड़ व्यक्ति के ऊपर, स्वयं के ऊपर गिरता है। ये हमेशा kamalnath जी आपको सोच लेना चाहिए। आपको तो फोन पे कंपनी ने चेतावनी दे दी है। पहली बार हुआ है ऐसा राजनीति के अंदर कि फोन पे कंपनी चेतावनी दे रही है, उसके बाद भी आप नहीं संभल रहे।
वो खबरें जो आपके काम की है।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। Dakhal News
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।